हनी ने एक second hand car खरीदी और उसकी मरम्मत करते समय उसे एक चौकाने वाला रहस से पता चला कार की पूरी body वाकई में शुद्ध सोने से बनी थी उसको अपनी आँखों पर यकीन नहीं हो रहा था इसलिए उसने गाड़ी का बायोनेटर खोला और खुरचने लग गया सुनहरा लड़का अब पूरी तरह से गडबड हो गया था और फिर उसने खुशी खुशी काफी हिस्सों को पॉलिश करने लग गया वही सुनहरा रंग निकल रहा था पॉलिश करते समय हनी अपनी भविश्य के बारे में सपने देखने लगा अंत में दूसरों को इस चीज का पता ना चले सोने के उपर सफेद पेंट कर लिया फिर हनी ने कार के साइलेंसर का टुकडा काटा और वो हिस्सा एक गिर्वी रखने वाली दुकान में या जांचने के लिए ले गया कि सोना असली है या नहीं गिर्वी रखने वाले दुकानदार ने इस टुकडे को अपने साथ कबजे में रख लिया और कहा कि भले ही ये सोना हो लेकिन इसको केवल कम कीमत में ही खरीदा जा सकता है जैसे ही उसने कीमत मांगी आदमी ने सोने को और भी अच्छी तरह से चेक करने में लग गया और सोचता रहा कि इस तरह की शकल का आदमी भी सोना निकाल सकता है उसने हनी से पूछा कहां से आये हो इसलिए हनी ने सिर्फ पेपर पर सिगनेचर की और पैसे लेकर वहां से चला गया अब हनी उस पूरी कार का क्या करेगा